नमस्कार मेरी यूट्यूब चैनल में आप सभी का स्वागत है आज मैं आपके सामें चाइल डव्लप्मेंट के आगी की टॉपिक को लेकर आई हम लास्ट क्लास में डिस्कॉस किया था इसे ग्रोथ और डवलप्मेंट अभी अम लोग कॉंटिनू कर रहे हैं व्रिध्य और इस व्रग्य व्रिकास में से मैं कईचीज़ कर रा चूकी हूं जैसे फैक्टर्स करा दिया है डिफरेंस बिट्विन ग्रोथ और डवलप्मेंट कर दिया है उसके बाद अब जो शुरू करने माले हैं वह आका कह स्टेज़ शूरू कर रखे आगें स्टेज़ में मैं आपक तो अभी हमने लास्ट क्लास में बात किते हैं, जिसमें मैंने प्री निटल स्टेज के बारे में बताया था आपको, आज मुझे टॉपिक आपको बताने वाली हूँ, वो आगे का है इन फैंसी स्टेज, जिसको हम सैशा अवस्था के नाम से भी जानते हैं, अब देखो कि हर एक स्टेज के अपनी उचिर रिस्ता होती है, क्योंकि हर क्या स्टेज के अने in ряд से रिक Will D. कॉस्ठ आपके लिखने ले способ होती है, हम समय है अम्र के सांने तरौन पर सभी मनोह विद्जानी को कि अधस्टा बात करते हैं, तो यह उन की उम्र रखी गई है, वो उम्र एक्लों साल की माने जाती है, पर प्याजी की बात करें, या हम आलग-अलग मनोविज्ञानिकों की बात करें तो हम आपने सब एज को रखते हैं, तो हम यहां दोटे पे हमें काम किया है धन्य पर बद्ध के स्टेज की हम आपके सराइज के當om सब्क्रूम के तो 12 जब गया है काम किशिए और जब बात करड़ सभा था तोłbyil tips डिपने स्टेज के बात करें कैंड आपकर दोन बच्चे की प्रॉसर शुरू होथी फोरी फोर यहां इंद्रियों के सहारे सिरुती है, बच्चा जो है जो भी लर्निंग करता है वो किस के जरीय करता है तो वो ज्यानींद्रियां सेंसे के जरीय करता है, इसलिए एक comes dese people to teacher in Afghanistan stage, तो जो भी हमारी सिक्षख होती है सिक्षख के रूप में कौन होती ही ज्यानींद्रियां, और वो बहुत अच्छे से लर्ण कर पाता है। इसी में इस एज को एक और नाम से जाना जाता है जो आपके एक्जाम में पूछा भी गया है। टॉइ एज इसको क्यों कहा जा रहा है। खिलोनी की आईयो क्यों कहते हैं। अना प्ले एज भो देते हैं। इसको खेल के आयो नहीं कहते हैं। यह टॉइ एज है। तो तक यहां पर हम लोग खिलोनी की बात कर रहे हैं। तो बच्चे जो हैं इस हुम्रा में सबस्तों जाधा आकरशित होते हैं किसे खिलोने से। वो बच्चों से जाधा से जाधा लिंक करते हैं खिलोनों के साथ। उन्हें बहुत मज़ा आता है कि चार तरफ उनके खिलोने हो। इसलिए हम लोग पढ़ाने के दौरान यह सारी चीज़े पढ़कर उनके एक्षूर्ण का इंवार्मेंट करते हैं। हम तीन सार से बच्चों को स्कूल में अडमिशन दे देते हैं जिक प्री प्राइमरी टीचिंग के लिए। तो यहां पर हम क्या करते हैं कि यह सब क्यों पढ़ रहे हैं। पढ़ने का में तो कुछ उदेश ही होगा। थोड़ी जाए हुए कि अमें बच्चों की अBeन बच्चों की नाॉलेश के लिए पढ़ रहे हैं। उसका प्रयมา करना हैं। क कहां करना हैं। क्लास में करना है… कैसे करना हैं? अगर हम बच्चों क Просто कि ग्रोथ जादस आख समझ जाते हैं, तो हम क्यों नब पढ़ाने की दौराना जादा से जादा खिलोने का इस्तमाल करें। और बच्चे उनसे अकरशित होकर जो हम सिखाना चाहते हैं, जिस सुदेशिक को हम पूरा करना चाहते हैं, वह हम करवा सकते हैं। प्लास दूसरा देखेंगे ग्रोथ फास्ट ड्यूरी इन फैंसी इस ड्यूरीशन में पहले भी आपको बता चुकी हूं कि अगर मैं इस तरीके का डाइगान मनाती हूं ज्यां रखना है कि घ्रोध की अपेक्षार अगर इसको थोड़ा घर और मैं चली जाहां यहांपर क्या होता है यह विंधिया हो जाती है डव्लप्मेंट द्विरोध हो जाति है इस असलिए इन सब सब्सेंज़ ज़्यादा क्या होता है पर बाल यावस साम रोनों चीजी से होने लग जाती जाता है और डवलप्मेंट भी चलता है एक कि ऐसे चीज अपैक्शा किसमें घुलापमेंट्मेंट्मेंट्स जाधा होगी उस इस पोईट के लिए स्विस्टाइच पॉइंट का इंपॉर्टन कीजे है कि तीचर को यह पता चाहिए कि इस डिवेशन में इंफैंसे स्टेज के दौरान बच्चे की जो शारिरिक रिया हैं वो जादा अच्छी होनी चाहिए बच्चों को जादा से जादा अक्टिविटी कराना चाहिए जादा जादा फिजिकल करते हैं हम बच्चों को बहार सोट कराते हैं के लिख उटना और फिज्टे कराटे हैं मुवमेंट लेना राई में अक्टिविक्टी कराते हैं प्लस इसके साथ साथ हमनों बच्चा अनुछ गाइडिंग काउडिंग प्ट्वें योगाी तो यह सारे चीज़े करा कर वच् और इसका उप्योग करने ही सीख जाता है पर उतना प्रॉपर नहीं बढ़ हां उन चीजों का उसे पता चाल जाते कि यह क्या चीज है इसका यूज क्या है अच्छा स्टैंडिंग है अपने पैरों पे खड़ा उपर काम करना स्टार्ट कर देता है अब टिपेंडेबल तो होता है यहां रखोगी जो 0-5 की एज है इसमें डिपेंडेबल होता है बच्चा जो होता है वह आश्री होता है पैरिंट्स पे और इसमें एक पॉइंट और घृस उवड़ा लोगो कि इस उम्र में जो अब करता है त्रस्थ करता है फिलाटा करता है जो जल्दी से बाहर वाल लोहों पर ट्रस नहीं करते हैं उससे समाद सुसाइटी से कोई लेना देना नहीं होता वो पॉससलिफ अपने आप की सिमी ब्लस में कुछ ख जाने के अच्छे की लाइफ में, फैमिली और स्कूल फ्रेंड्स दो सम्मों बन जाते हैं, एक जो फैमिली के नियर अबाउट जो फ्रेंड्स बनते हैं वो, जैसे नेबर हो वाले, और एक जो फ्रेंड्स के जो फ्रेंड्स होते हैं वो, तो दो फ्रेंड्स अलग अलग कैटेगरी मे को बनाते अपर बींहीं है, तो फिल्लाल की लगा निया है इक से फान साल का है उसको कोई गृप नहीं पता हा, उसको कोई आसिपरोब करने पत आ, उसको एतनų पासलेट सिर्फ अठेट। यह कोश्चिन आया हुआ है टॉडलर्स, टॉडलर्स का मंदर क्या होता है देखो, 12-36 महिने के बीच के जो बच्चे होते हैं, उन्हें हम टॉडलर कहता है, हिंदी में प्लाग नहीं कुछ आ जाता है, इंग्लिश में याद कर लेजीगा, तो आप इसको एक से तीन साल भी ब अच्छे के अंदर अपने सेंस के द्वारा जो नॉलेज ग्रहन करता है, हाना कि क्या है, क्यों है, कैसे है, तो थोड़ा सा जानकारियां है, जो नॉलेज है, जो अपने माइंड में ऐसी अक्वायर करता है, उसको हम स्कीमा कहता है, स्कीमा क्या है, किसी चीज के बारे में स प्याजे करता है कि चाहिक के इन ग्यान का निर्मान करता है तो बच्चा बार बर्थ इंट इन्ट प्रोसेस श्टाट कर देता है आपने सुना हो कि पांस सार के उम्रे तक बच्चे का माई होता है उन 90 पॉसें डवलब हो जाता है तो यहां इंटेलेक्शिल प्रोसेस तो चल रहा है बट यहां पर अपने आप कोई चीज़ करने के बज़ए किसी चीज़ को देख कर उसको कॉपी करता है जैसे तुमने सुना हो मिमेकरी करना कॉपी करना तो पैरिंस जैसा कर रहे हैं मुमी डैडी जैसे कर रहे हैं तो बढ़े कर रहे हैं तो बढ़े कर रहे हैं या ममा खाना बनानी तो मैं भी कढ़ाई में लेकर चमत से खाना बनाओ या मैं ग्यास चालू करते हैं क्यों कर रह कि उन्हों बड़ा मज़ा आता है जब जैसे बड़े करते हैं उनके जैसे करना तो उन्हें लगता है कि हम भी मिचौर हो गए हैं तो यहां के इंविटेशन कॉपी की जरिये सीथे हैं इसलिए हम लोग क्लास में कैसे अस्तमाई करेंगे क्लास में बच्चे को हम कोई भी चीज जैसे आप लोग को याद होगा कि हम लोग हमिशा जैसे अ से अनार आ से आम ऐसे बोलते हैं एफो आपल तो यह बच्चे क्या है प्रिनांस करते हैं उसी तरी किसे यहां है टेबल हम हिंदी गौर्मन स्वर में दो एकंदो दो दुनी चार लाइक राइन तो बच्चों को बुलवाते हैं तो बच्चे क्या लेट उसको कॉपी करते हैं और बच्चे जैसा इसे टीचर बुलती है जैसा पढ़ती है बच्चे उसको वैसा ही पढ़ते हैं इसका व्योग हम लोग यहां पर लव नहीं होता है इसका मतलब यह है कि इसमें कह सकते हैं कि अगर 0-2 की बात कर रहे हैं तो out of sight out of mind की बात करते हैं इस सुम्र में बच्चाते को दिहान दोनों में फरक हैं इसे मैं आपको बता एक चीज डिफरेंस के लिए कर वा दूगी कि जब हम 0-2 की बात करते हैं छोटे बच्चे की बात करते हैं तो अगर कोई खिलोना रखा हुआ है और वो खिलोना उसके सामने से हटा दिया जाए तो वो भूल जाता है इसका मंदब आखों के सामने है तो याद है और आखों से हटा दो तो वो भूल जाता है तो इसको आउट ऑफ साइफ आउट ऑफ माइल होते पर 0-2 के लिए है विटा पर इंफेंसिव में ही लिखवारी हो मैं क्योंकि यह जो है प्याजे निका है ठी कि जब मैं प्याजे की थोरी कराऊंगे तो आपको धियान रहेगा आपकी में यहां लेख देती हूं कि यह प्याजे की द्वारा है अच्छा उसके बात है सेंसेदार टीचर मिल्कुल ज्यानेद्रियां यहां सिख्षप का काम करती है और आपको सिखाती है जैसे स्मेल करन पास साल तक की बात करते हैं इसकी बात करते हैं तो आपजेक्ट पर्मानेश हो जाती है बस तो इस थायक्वान माला चीज को देखकर भूलेगा नहीं अभी मैं क्या है आउट आउट ऑफ साइट आउट ऑफ बॉक्स मालब सामने से हटी और भूल गये बट ऑब्जेक्ट जो है अगर 0-5 बोला जाए दोनों में डिफ्रेंस है जीरो टो टू प्याजे ने गहा है पर 0-5 में भी प्याजे नहीं कहा है जब बात करते हैं हम लोग आगे की तो 2-7 की अवस्था होती है प्री कंवेंशनल स्टेज वहां पे उन्होंने कहा है कि अप्जेक्ट पर्माने नहीं होना पर यहां पर हो जाता है इसका मतलब पात साल के एंड तक बच्चे में अब्जेक्ट पर्मानेंस आजा तो इसके सामने से कोई चीज हटाओगे तो वो पूछेगा कि कहां गे या फिर उसके लिए रोएगा चिलाएगा या मुझे उसको लेना है इस तरीके का ब मानेता हैं तो आप सबको फिच्डे नहीं पकाओगे जहां जैसे पूछेगा आप महां पर किसी की मानेता क्या रहार पे पूछेगा तो आप वहां पर जिरू टू के अगर नहीं पूछ रहा है किसी की मानेता तो नॉर्मल पांसेप पर लगा सकते हो तो यहां पर यहां प मिए आपने क्लास के इंवारमेंट को और जादे एक नंवीरक्टपनी ऐच में सब्यासन आपने सब्सक्रण को समझें और जितना हम बैचो को समझने में अज़ाने झाल झाल